भारत और भूषण पार्टनर हैं फाइव इस टू थ्री के रेशियो में। उन्होंने भगत को पार्टनर बनाया वन फिफ्थ शेयर के लिए। और केस वन में भगत ने कहा कि वो अपना शेयर भारत और भूषण से इक्वली एक्वायर करेगा। तो यहाँ पर नया पार्टनर डिसाइड कर रहा है केस वन में कि उसे अपना शेयर पुराने पार्टनर से कैसे चाहिए। ठीक है बच्चों, तो भगत का शेयर वन फिफ्थ है। अगर वो अपना शेयर भारत और भूषण से इक्वली एक्वायर करेगा तो वन फिफ्थ का आधा भरत देगा और वन फिफ्थ का आधा भूषण देगा, यानी one by ten, one by ten. ठीक है बच्चों, और उनका नया शेयर जो निकालेंगे भरत और भूषण का, वो उनके पुराने शेयर में से जितना उन्होंने भगत को दिया है वो माइनस कर देंगे, उनका नया शेयर आ जाएगा। आइए अब इस सॉल्यूशन को देख लेते हैं। तो भरत का सेक्रीफाइस फॉर भगत वन फिफ्थ का हाफ यानी कि वन बाय टेन। भूषण का sacrifice for Bhagat one by ten. ठीक है बच्चों, तो ये भरत का सेक्रीफाइस आ गया भगत के लिए, ये भूषण का सेक्रीफाइस आ गया भगत के लिए। अब इन दोनों के नए शेयर निकालने हैं तो इनके पुराने शेयर में से इनका सेक्रीफाइस माइनस कर देंगे। तो भरत का नया शेयर आएगा भरत का पुराना शेयर माइनस जितना उसने सेक्रीफाइस किया। एट और टेन का एलसीएम फोर्टी होता है, एट फाइव ज़ा फोर्टी, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, टेन फोर ज़ा फोर्टी, वन फोर ज़ा फोर और twenty five minus four is twenty one. अब आ जाइए भूषण के नए शेयर पे। उसका पुराना share three by eight minus जितना सेक्रीफाइस किया one by ten, eight five ज़ा फोर्टी, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, टेन फोर ज़ा फोर्टी, वन फोर ज़ा four, fifteen minus four is eleven. और भगत का नया शेयर जो कि वन बाय फाइव है, इसे हम लिख सकते हैं एट बाय फोर्टी। तो इस तरह से इनका नया रेशियो आ गया twenty one is to eleven is to eight और सेक्रीफाइसिंग रेशियो आ गया जो कि केवल भारत और भूषण का होगा, वो वन इज़ टू वन. इस तरह से ये केस वन कंप्लीट हो गया, जहाँ भरत या भगत अपना शेयर इक्वली एक्वायर कर रहा था फ्रॉम भारत एंड भूषण। अब बात करेंगे इसके केस टू की। केस टू में भगत ने कहा कि वो अपना वन फिफ्थ शेयर भारत और भूषण से थ्री इज टू फाइव के रेशियो में एक्वायर करेगा, यानी कि भगत के शेयर का थ्री बाई एट भारत देगा और भगत का शेयर का फाइव बाई एट भूषण देगा। ठीक है, तो यहाँ भी नया पार्टनर ही डिसाइड कर रहा है कि उसे अपना शेयर कैसे चाहिए फ्रॉम द ओल्ड पार्टनर्स। तो भरत का sacrifice for Bhagat is equal to one fifth जो कि भगत का शेयर है इंटू थ्री बाई एट, क्योंकि वो अपने शेयर को इन दोनों से थ्री इज टू फाइव के रेशियो में टेक ओवर कर रहा है, दैट्स वाई. तो ये हो जाएगा थ्री बाई फोर्टी, इतना भरत देगा भगत को। ऐसे ही भूषण कितना देगा, तो Bhushan sacrifice for Bhagat is equal to one fifth into five by eight, जो कि होता है फाइव बाई फोर्टी। तो भूषण सेक्रीफाइस करेगा फाइव बाई फोर्टी फॉर भगत। अब इनका नया शेयर निकालना है तो इनके पुराने शेयर जो कि फाइव बाई एट और थ्री बाई एट है, उनमें से इनके सेक्रीफाइस माइनस कर देंगे जो कि थ्री बाई फोर्टी और फाइव बाई फोर्टी है। तो भारत का नया शेयर आएगा जितना उसका पुराना था, that is five by eight minus three by forty जितना उसने दिया। एट फाइव ज़ा फोर्टी, फाइव फाइव ज़ा twenty five, twenty five minus three is twenty two by forty. ठीक है बच्चों, भूषण का नया शेयर आएगा जितना उसका पुराना शेयर था जो कि थ्री बाई एट है माइनस फाइव बाई फोर्टी जितना इसने दिया, ये आ जाएगा बच्चों एट फाइव ज़ा फोर्टी, थ्री फाइव ज़ा fifteen, fifteen minus five is ten by forty. Bhagat का शेयर वन फिफ्थ है, उसे हम लिख सकते हैं एट बाय फोर्टी। तो नया रेशियो हो गया बच्चों बाईस, दस, आठ या फिर ग्यारह, पाँच और चार। This is the new ratio and sacrificing ratio three is to five होगा of Bharat and Bhushan. Sacrificing ratio पुराने पार्टनर का निकालते हैं, नए पार्टनर का नहीं। ऑफ भारत एंड भूषण, वो क्वेश्चन में ही गिवन था थ्री इज टू फाइव। तो इस तरह से बच्चों केस टू भी कंप्लीट हो गया। ठीक है, now come to case three. Case three में भगत कह रहा है कि उसे अपना शेयर वन फिफ्थ शेयर केवल भारत से ही चाहिए, तो जो भी सेक्रीफाइस करेगा वो केवल भारत करेगा। केस थ्री में भगत ने कहा कि अपना सारा शेयर भरत से ही लेगा, तो भगत का शेयर है वन बाय फाइव, तो वही भारत का सेक्रीफाइस बन जाएगा। अब भारत का नया शेयर क्या होगा, जितना उसके पास था that is five by eight, उसमें से माइनस कर दीजिए वन बाय फाइव, ये आ जाएगा सेवनटीन बाय फोर्टी। भूषण का नया शेयर वही रहेगा जो पहले था थ्री बाय एट, जिसे हम लिख सकते हैं फिफ्टीन बाय फोर्टी। और भगत का शेयर तो हमें पता ही है वन फिफ्थ, बस उसके डिनोमिनेटर को फोर्टी बनाना है, उसे हम लिख सकते हैं एट बाय फोर्टी। तो इस तरह से नया रेशियो आ गया सेवनटीन, फिफ्टीन और एट। और रही बात सेक्रीफाइसिंग रेशियो की, तो सेक्रीफाइस केवल भगत कर रहा है, भारत कर रहा है, सॉरी भरत, तो सेक्रीफाइस वन फिफ्थ आएगा केवल भरत का, भूषण का सेक्रीफाइस जीरो होगा। इसी का केस फोर भी डिस्कस कर लेते हैं बच्चों। केस फोर में कहा है भगत ने क्लियरली बता दिया उसे कितना किससे चाहिए। एग्जैक्टली फाइव बाय फोर्टी वो भरत से ले रहा है, एग्जैक्टली थ्री बाय फोर्टी वो भूषण से ले रहा है। तो सेक्रीफाइस निकालने के लिए किसी के शेयर से मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है। एग्जैक्टली गिवन है कि वो भारत से कितना ले रहा है, एग्जैक्टली गिवन है वो भूषण से कितना ले रहा है। तो केस फोर में भारत का सेक्रीफाइस है फाइव बाय फोर्टी, भूषण का सेक्रीफाइस है थ्री बाय फोर्टी, जो क्वेश्चन में क्लियरली गिवन है। अब इनका नया शेयर निकाल लीजिए। तो भारत का नया शेयर आ जाएगा फाइव बाय एट उस पर था, फाइव बाय फोर्टी उसने भरत को, भगत को दिया, यह आ जाएगा ट्वेंटी बाय फोर्टी। भूषण का नया शेयर आएगा थ्री बाय एट था, थ्री बाय फोर्टी उसने भगत को दिया, ये आ जाएगा ट्वेल्व बाय फोर्टी। अब रही बात भगत के शेयर की, वो तो हमें पता है वन फिफ्थ है। तो भगत का न्यू शेयर जो कि हमें पता है बच्चों वन बाय फाइव, इसे हम लिख सकते हैं एट बाय फोर्टी। तो इस तरह से इनका नया रेशियो आ गया बच्चों ट्वेंटी, ट्वेल्व और एट, या फिर फाइव, थ्री, टू। और रही बात सेक्रीफाइसिंग रेशियो की, तो भारत और भूषण का सेक्रीफाइसिंग रेशियो आप यहाँ से देख सकते हैं फाइव इज टू थ्री आ जाएगा। तो सेक्रीफाइसिंग रेशियो आ गया five is to three. This was question number nine, not question number nine, illustration number nine of the book Ts Grewal. Chapter is Admission of a Partner and the edition of the book is 2022. उम्मीद करता हूँ कि बच्चों आपको ये सॉल्यूशन अच्छी तरह समझ में आया होगा।